नंबर टेन है सर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट बेसिकली हम लोग क्या पकड़ना है, जैसे देखिए क्वेश्चन में क्या है कि one plus tan square A divided by one plus cot square A bracket close one minus tan A one minus cot A का होल स्क्वायर बराबर हमें प्रूफ करना है टेन स्क्वायर ए। ठीक सर, ये क्वेश्चन में प्रूफ करनी है, मतलब आपके पास तीन सिचुएशन है, दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करना है और हमें इतने लाने की क्वेश्चन करना है। ठीक सर, तो चलिए हम लोग ये वाले पार्ट लेते हैं सबसे पहले। तो one plus tan square A one plus cot square A, जैसा कि मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि सारे क्वेश्चन अगर अगर कुछ भी रहे तो उसे सबसे पहले आपको साइन कोस में बदलनी है सर। तो साइन कोस में क्वेश्चन को बदलनी है। अब देखिए यहाँ टेन है तो टेन का फॉर्मूला क्या आता है, साइन बाय कोस। तो आप क्या कीजिएगा सर, यहाँ पे sine square by cos square कर दें। नीचे वाले क्वेश्चन में भी क्या है सर, कोट का फॉर्मूला क्या होता है sir, cos A by sine A होता है सर। अगर इसको स्क्वायर लगा हुआ है तो इसके वैल्यू में भी क्या लगाएंगे सर, स्क्वायर लगाएंगे, है कि नहीं सर। चले अब चलते हैं आगे। अब देखिए इसके नीचे कुछ नहीं कितना वन, इसके नीचे कुछ नहीं कितना, तो फर्स्ट ऊपर में आपको अंश में अलग एलसीएम लेना है और कोस में अलग एलसीएम लेना है। अब देखो वन और कोस स्क्वायर, तो आपका एलसीएम कितना हो जाएगा सर, कोस स्क्वायर ए। अब ये वन का टेबल तो डायरेक्ट ये यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा सर, कोस स्क्वायर ए और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा सर, साइन स्क्वायर ए, है कि नहीं। सेम नीचे वाले केस में आपका एलसीएम कितना हो जाएगा सर, साइन स्क्वायर ए, और यहाँ पे ये वाले पार्ट चला जाएगा तो आपके पास क्या हो जाएगा सर, साइन स्क्वायर ए और प्लस कोस स्क्वायर ए। जैसा कि आपको पता है कि sine square plus cos square ये किसके बराबर वैल्यू देगा सर, वन, मतलब मेरे पास कितना आ गया sir, one by cos square. फिर आप देखिए sine square plus cos square इसका वैल्यू भी कितना देगा सर, वन, और नीचे आपके पास क्या है सर, साइन स्क्वायर है। अब देखिए आपके पास चार गो नंबर आ गए, जैसा कि मैं अपने पिछला वीडियो पे बता चुका कि आपको क्या करनी है सर कि आपको सबसे नीचे वाला नंबर कहाँ चला जाएगा सर, ऊपर, और ये वाला नंबर यहाँ। अब चला जाएगा तो मेरे पास क्या हो जाएगा सर, साइन स्क्वायर ए और divided by cos square A. और आपको पता है साइन बाय कोस किसका फॉर्मूला होता है सर, टेन का, तो टेन और यहाँ पे स्क्वायर लगा इसलिए स्क्वायर लगाएंगे सर, मतलब हमको ये प्रूफ हो गया आर एच एस में। अब इस क्वेश्चन को लेके चलते ये वाले एल एच एस से अब इसको प्रूफ करते हैं। तो I hope आप लोगों को ये वाला सॉल्यूशन अच्छा लगा होगा। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं उस पर। तो देखिए आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ फिर एल एच एस वाले पार्ट में कि one minus tan A by one minus cot A का होल स्क्वायर है। ठीक सर, अब इस एल एच एस से R H S tan square लाना, मैंने फिर मैं बार बार बोल रहा हूँ कि जब भी आप एक क्वेश्चन में आपको प्रूफ करने बोले कि मतलब ये करना, कुछ भी प्रूफ करना, बस आपको साइन कोस में सारा डाटा को चेंज कर देना। आप यहाँ पर देखिए ये टेन है, तो इसको चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा सर, साइन ए by cos A हो जाएगा सर, ठीक। फिर नीचे भी चेंज करेंगे तो क्या होगा, कोस बाय साइन ए, क्योंकि कोस का फॉर्मूला क्या होता है, कोट का formula cos by sine A होता है, ठीक सर। अब देखिए स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लगा देंगे, वन नीचे वन नीचे, चले आप वन और कोस का एलसीएम कितना हो जाएगा सर, कोस ए हो जाएगा। वन का टेबल में कोस ए, ये सारा चीज, तो ये वाला भी वही केस है, डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, cos A minus sine A, ठीक सर। नीचे चले सेम वही चीज साइन ए एलसीएम हो जाएगा, साइन ए यहाँ चला जाएगा तो आपके क्या हो जाएगा, sine A minus cos A whole square, ठीक सर। अब देखिए ध्यान से, कोस ए माइनस, ये जो स्क्वायर होगा दोनों के लिए जाएगा सर, मतलब यहाँ पे क्या होगा sir, cos A minus sine A bracket में ये वाला टर्म यहाँ चला जाएगा, ये वाला टर्म ये ब्रैकेट के अंदर पे हो रहा, तो मतलब आपके पास साइन ऊपर चला जाएगा सबसे। सेम उसी प्रकार मेरे पास क्या हो जाएगा sir, cos A into sine A minus cos A का होल स्क्वायर, ठीक। यहाँ तक समझ में आए, बस कुछ नहीं किया सर, सबको साइन कोस के टर्म में चेंज किए, देन यहाँ पे एलसीएम ले, एलसीएम लेने के बाद ये लो सबसे नीचे लो सबसे ऊपर, सेकंड और थर्ड के साथ कर दिए और कुछ नहीं किए, ठीक। तो चले अब चलते हैं आगे की ओर। तो अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, एडजस्टमेंट करना है, cos A minus sine A है। अगर यहाँ से देखा जाए, अगर हम लोग माइनस कॉमन निकाल देंगे तो क्या होगा सर, यहाँ पे माइनस को कॉमन निकालेंगे तो यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सर प्लस। तो हम लोग ऊपर वाले नंबर से क्या करते हैं सर, कॉमन निकालते हैं माइनस। तो आपके पास क्या हो जाएगा सर, कोस ए, मतलब यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, और जहाँ पे प्लस है माइनस है वहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक सर। ये ब्रैकेट इनटू साइन ए, ठीक है। नीचे आपके पास क्या बचेगा सर, आपके पास sine A minus cos A bracket, और आपके पास क्या हो जाएगा सर कोस ए, ये ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, इधर मैं मिटा देता हूँ, ठीक है। इसका काम तो खत्म हो गया है। अब देखिए ये स्क्वायर लग जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जा रहा कि आप इसको अगर पलट के लिखना चाहेंगे तो ऐसे कुछ कुछ करके लिख सकते हैं, sine A minus cos A divided by sine A minus cos A, और ये ये वाले टर्म आपके बराबर साइन बाय कोस ए, तो इसको साइन बाय कोस ए लिख दीजिए, ठीक सर। अब देखिए sine by cos A sine by cos A ये वैल्यू कट जाएँगे, तो आपके पास क्या बच गया, माइनस, यहाँ पे माइनस बच गया और इसका one into sine by cos A का फॉर्मूला कितना होता है सर, टेन ए का होल स्क्वायर। अब देखिए ये जो स्क्वायर होगा इसके लिए, इसके लिए तो माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा इंटू टेन ए का स्क्वायर हो जाएगा। आपको पता है कि माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है वन, और टेन स्क्वायर तो टेन स्क्वायर हो जाएगा, तो ये किसके बराबर हो जाएगा सर, डायरेक्ट टेन स्क्वायर के बराबर, जो कि हमें आर एच एस में प्रूफ करना है। तो इस क्वेश्चन को ऐसे कर सकते हैं, मतलब इस क्वेश्चन में क्या करना था, कुछ नहीं करना था, जो भी साइन कोस के टर्म थे उसे साइन कोस में चेंज कर देना है। साइन कोस में चेंज करने के बाद एलसीएम वाले पार्ट करना है, एलसीएम वाले पार्ट करने के बाद रीएडजस्टमेंट करना है, रीएडजस्टमेंट के बाद से फिर से रेसिप्रोकल वाले फॉर्मूला लगाना, तो आपका ये क्वेश्चन बन जाएगा। तो इस क्वेश्चन से हमें ये चीज़ सीखने को मिला कि अगर हमें आपका ट्रिग्नोमेट्री रेशियो के क्वेश्चन बनाने हैं, आइडेंटिटीज़ के बनाने, तो आपको कुछ भी रहेगा क्वेश्चन को फर्स्ट ऑफ ऑल आप दिमाग में ये फिट करें कि साइन कोस कहाँ पे दिख रहा है, बस।